इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। कायमोरल प्लस टैबलेट दो दवाओं से मिलकर बना है। इसका इस्तेमाल rheumatoid arthritis, ankylosing spondylitis और osteoarthritis जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन से राहत के लिए किया जाता है। इसका इस्तेमाल मांसपेशियों के दर्द, पीठ दर्द, दांत के दर्द, या कान और गले के दर्द से राहत पाने के लिए भी किया जाता है। कायमोरल प्लस टैबलेट को भूजन के साथ लेना बहतर होता है। यह आपको पेट की गरबड़ी से बचाएगा। डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं और यह आपके लक्षनों में कितनी बहतर तरह से मदद कर रही है। आपको डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इसे लेना चाहिए। डॉक्टर द्वारा बताये गए डोज से अधिक मात्रा में या अधिक समय के लिए इसका इस्तिमाल न करें। इस दवा के सबसे सामाने साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, अपच, हार्ट बंद, पेट में दर्द, भूक में कमी और डायरिया, दस्त शामिल हैं। अगर इन में से कोई भी साइड इफेक्ट आपको परिशान कर रहे हैं, या स्थिती अधिक खराब हो रही है, तो आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। आपका डॉक्टर साइड इफेक्ट की रोक थाम या इनहें कम करने के तरीके बता सकता है। इससे लेने से पहले, अगर आपको पहले कभी पेट में अलसर या ब्लीडिंग, हाई ब्लड प्रेशर या हॉट किड्नी या लिवर से समबंधित कोई समस्या रह चुकी हो तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। अपने डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में भी बता दे क्यूकि वे इस दवा को प्रभावित या इससे प्रभावित हो सकती हैं। गर्भावती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इलाज शुरू करने से पहले डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इस दवा का सेवन करते समय आपको शराब पीने से परहेज करना चाहिए। क्यूकि शराब से अत्यधिक जपकी आ सकती है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आय हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विशय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवायों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को आल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।